देवियों और सज्जनों नमस्कार आज की इस खुशनुमा सुहावने सुभा में आप सबों का तहे दिल से मैं स्वागत करता हूँ मैं श्री निरंजिन वर्माजी से दर्ख्वास करूँगा कि वो राजीव दिक्षित को मंच पर ले आएं व्याख्यान से पहले मैं प्रभावती जैपर का सेवा केंद्र जो इस कारिक्रम के आयोजक हैं उनका मैं परिचे देना चाहूँगा यह एक ऐसी संस्था है जो पिछले 25 वर्षों से तमिलनाड के सुदूर गाउं से आर्थिक रूप से नहायत गरीब और दुर्भाग्य से जो पोलियो ग्रसित भी हैं ऐसे 200 बच्चों का वहां लालन पालन पढ़ाई लिखाई उनकी चिकित सा उनका खान पालन का कपड़ा सब कुछ मोहिया का यार जाता है और यह करीब 35 किलो मिटर दूर यहां से गुड़वांचरी गाउं में स्थित है आपको जब भी मौका मिलें किरपया वहां जाएं और देखें कितना बड़ा मानुवी कारी वहां हो रहा है और इस मानुवी कारी के पीछे जिस हस्ती का सबसे बड़ा हाथ है वो है हमारे देव सरूप आदरनी श्रिशोभा कान जी मैं उनसे आदर करूँगा दर्खवास करूँगा क्यों मंच पर आएं अब मैं मुखातिब हो रहा हूँ सरी राजीव भाई की और राजीव भाई किसी परिचे के महताज नहीं है पुरा देश उन्हें जानता है कि उनका रास्ट्र चिंतन और जो रास्ट्री चेतना की बात को पिछले 15-20 वर्षों से करते आ रहे हैं उसने ऐसी जागरूपता फैलाई है जिसके लिए लोग उन्हें हर बार सम्मानित करते हैं ऐसे राजीव भाई जहां भी राश्ट्री चिंतन की बात होगी जहां भी संस्कृति की बात होगी हमारी धरोहर की बात होगी वहां राजीव भाई का नाम शिर्ष पे लिया जाएगा यह हम सब जानते हैं और आज वो हमारे रूप हमारे बीच में एक दूसरे अवतार के रूप में उपस्तित हुए हैं वो राश्ट्र धर्म की बात भी करेंगे लेकिन सबसे ज्यादा बात हो करेंगे हमारे स्वास् रहेगा तो राश्ट्र धर्म और राश्ट्री चेतना हम फैला पाएंगे इसलिए इन्होंने एक नया एक रूप लेके हमारे बीच में वो पस्तित हुए हैं और वो शरीर की बात करेंगे यह सरीर जो इस रिष्टी की सबसे बड़ी देन है इस पृत्वी पर यह सरीर जो ह हमें बताया है उन्होंने अपने अनुबहों को गरंतों में लिखा है लेकिन जिसे हम पढ़ने ही पा रहे हैं यह राजीव दिक्षित जी ऐसे हैं जिन्होंने आश्टांग सक्रा और आश्टांग हिर्दय जो रिषी वागभट ने लिखा था उस पर पिछले तीन वरसों स ऐसा सोध किया है उसमें इतनी गहन अध्यान किया है और उन्होंने हम लोगों के बीच में उसको लाने की कोशिस की है बहुत ही सरल और सहस तरीके से कि उन सूत्रों का अगर हम अपने जीवन में जो कि बहुत ही सरल है उसे अगर हम जीवन में उतारें तो हम बहुत ही बहु ज्यादा उम्र तक बिना किसी डॉक्टर या वैदी के हम लोग जी सकते हैं तो मैं अब ज्यादा नहीं बताना चाहूँगा और मैं अब ये पूरा मंच इस नए कलेवर के साथ एक नए अवतार के रूप में उपस्तिस राजीव दिक्षित को सौपता हूँ उससे पहले मैं उन्हें सम्मानित करना चाहूँगा मैं श्री बंसिलाल जी बजाज जिन्होंने हमें मीडिया के रूप में बहुत अपने पत्रिका मैं बहुत ज्यादा हम मेडिया पिछले एक महिनों से मैं चाहूँगा क्यों आएं और माला द्वारा उनका स्वागत करें श्री शोबा गांच जी शौल उड़ाकर उनको सम्मानित करेंगे अब पूरा मंच राजीव दिक्षित को समर्पित है और मैं चाहूँगा कि अपने मोबाइल फोन्स को या तो स्विच आफ कर लें या फिर उसे साइलेंट मोल्ड में डाल दें क्योंकि स्वास्त के लिए या स्वस्त होने के लिए यह हमारा पहला चरण होगा श्री राजीर दिक्षित जी और स्वास्थ का विशे है, इस पर बात करने की प्रेरणा मुझे पिछले 3-4 साल पहले हुई, जब मैंने भारत सरकार को एक पत्र लिखा था, मैंने भारत देश की सरकार के स्वास्थ मंतरी को एक पत्र लिखा था, ये जानने के लिए कि हमारे देश के लोगों की स्वास्थ की स्थिति क्या है हमारे देश की सरकार हर दस-दस साल में एक जनसंख्या की गणना कराती है जिसको सेंसस कहते हैं हमारे देश में तो जब सेंसस होता है तब उस समय ये भी गणना की जाती है कि कितने लोग बीमार हैं किन को क्या-क्या बीमारी है और कितने लोग स्वस्थ हैं कितने संपून स्वस्थ हैं, कितने आधे स्वस्थ हैं तो मैंने आज से लगबग चार साल पहले एक पत्र लिखा था स्वास्त मंत्री को और उसमें एक ही प्रशन पूछा था कि भारत के लोगों की स्वास्त की इस्थति क्या है तो हमारे देश के मंत्री महोदे के सच्छिव ने, सेक्रेटरी ने उत्तर दिया कि देश के लोगों की स्वास्थ की जो इस्थिती है उसके लिए हम आपको पूरा डाटा भेज रहे हैं आप उसका अध्यन करके खुद अंदाजा लगा लीजे तो सरकार ने जो मुझको डाटा भेजा वो एक दो पन्ने का नहीं था वो काफी छे साथ सो पन्ने का मोटा सा एक पुलिंदा था उसमें जो सेंसस की रिपोर्ट थी वो पूरी उन्होंने लिखी थी वो पढ़कर मुझे बहुत परेशानी हो गई परेशानी क्या हो गई कि उसमें उन्होंने बताया कि लगबग 112 करोड लोग इस देश में रहते हैं और 112 करोड लोगों में स्वस्थ लोगों की संख्या गिंती की 25 से 30 करोड है बस 25 से 30 करोड लोग ऐसे हैं इस देश में जिनको स्वस्थ कहा जा सकता है जिनको किसी तरह का कोई रोग नहीं है शारी रिक रूप से भी और मानेसिक रूप से भी बाकी जितने भी लोग हैं सबी को कुछ न कुछ तकलिफ हैं जैसे भारत सरकार के विशेशग्यों ने ये कहा कि पांच करोड लोग इस देश में हैं जिनको डाइबिटीज है मदुमे हैं खराब बीमारी है दुनिया के जादतर डॉक्टर कहते हैं कि ये जल्दी ठीक नहीं होने वाली बीमारी है और ये पांच करोड लोगों को हो गई है और विशेशग्यों ये कहते हैं उस रिपोर्ट में कि अगर यही गती और रफतार से डाइबिटीज बढ़ती गई तो अगले 2014 तक लगबग 10 से 12 करोड लोगों को ये होगी फिर उस रिपोर्ट में उन्होंने कहा है कि 12 से 13 करोड लोग ऐसे हैं जिनको लंग्स इंफेक्शन की भिन्न भिन्न बीमारियां है जैसे दमा है, अस्थमा है, सांस फूलती है, ब्रॉंकियल अस्थमा है, ट्यूबर कुलोसिस है ऐसे 12-13 करोड लोग है फिर वो विशेशग्यों की रिपोर्ट कहती है कि भारत में लगबग 15-16 करोड लोग हैं जिनको घुटनों का दर्द, कमर का दर्द, कंधे का दर्द, जड्डियों का दर्द जिसको आप संधी वात कहते हैं सरल भाशा में ये हड्डियों के जोडों के दर्द की बीमारिया है फिर उसी रिपोर्ट में बताया गया है कि 9-10 करोड लोग हैं जिनको पेट का कुछ न कुछ तकलीफ है जिनको पित्त की बीमारियों के द्वारा हम लोग अक्सर परिभाशित करते हैं गैस बनना, एसिडिटी होना, अलसर होना, पैप्टिक अलसर होना, हाइपर एसिडिटी होना वगरा वगरा और ये सब में पढ़ता गया और एक जगे लिखा हुआ था रिपोर्ट में बहुत परिशान करने वाली बात कि 20-22 करोड लोग हैं जिनको आँखों की कुछ न कुछ बीमारी है या तो कम दिखता है या बिल्कुल नहीं दिखता, रात में नहीं दिखता, दिन में दिखता है तो रंग का अंतर पता नहीं चलता, हम लोग अंग्रेजी में उनको नाइट ब्लाइडनेस या कलर ब्लाइडनेस या ग्लूको में जैसी बीमारियों से परिभाशित करते हैं और ये पढ़ते-पढ़ते में परिशान होता गया अंत में रिपोर्ट के आखरी हिस्से में सरकार की तरफ से ये बताय गया था कि ये सब बीमारियां तो हैं और सरकार इनके लिए क्या-क्या प्रयास कर रही है हर साल केंदर सरकार का बजट है इन बीमारियों को ठीक करने के लिए वो करीब 96,000 करोड रुपए का है परोक्ष और प्रत्यक्ष दोनों मिलाकर डाइरेक्ट और इंडाइरेक्ट फिर राज्य सरकारों के अलग-अलग बजट है उन्होंने बताया कि जैसे तमिलनाडू की राज्य सरकार का बजट 35,000 करोड का है आंदर प्रदेश की सरकार का बजट 28,000 करोड का है ऐसे अलग-अलग राज्यों की सरकारों का बजट है केंदर सरकार का बजट और राज्य सरक सरकार कहती है कि बिभिन बीमारियों का इलाज करने के लिए इस देश में जो डॉक्टरों की संख्या है जो रजिस्टर्ड है वो 23 लाख है MBBS, MDMS, BAMS माने आयरोवेद के और प्लस BHMS होमियोपैथी के तीनों विधाओं के होमियोपैथी, आयरोवेद और एलोपैथी तीनों मिलाकर सरकार कहती है कि 23 लाख डॉक्टर हैं जो रजिस्टर्ड हैं अब 23 लाख डॉक्टर और लगबग 70 से 75 करोड मरीज या बलकी 80 करोड मरीज तो मैंने हिसाब निकाला कि एक डॉक्टर कितने लोगों का इलाज कर सकता है अगर इमानदारी से कोई डॉक्टर सवेरे से शाम तक सवेरे साथ बजे से शाम साथ बजे तक क्लिनिक में काम करे तो जादा से जादा 50 लोगों को वो देख सकता है अब 23 लाख डॉक्टर हैं और 50 का उसमें गुणा कर दो तो बीमारों की संख्या और जिनका इलाज हो पा रहा है उनकी संख्या में जमीन आस्मान का अंतर है फिर मैंने एक दूसरा पत्र लिखा और मैंने स्वास्थबंतरी को ये कहा कि ये डॉक्टरों की संख्या तो परियाप्त नहीं है बीमारों का इलाज करने के लिए क्या सरकार की ऐसी कोई योजना है कि डॉक्टरों की संख्या बढ़ाई जाए तो बंतरी के यहां से पत्र आ गया कि भारत की सरकार और राज्य की सरकारों ने अब तक जितने डॉक्टर्स बनाए हैं इनको बनाने में करीब 10 लाह करोड से जादा का खर्च हो चुका है अगर ये संख्या हम दुगनी करें तो 20 लाह करोड रुपए हमें चाहिए सरकार के पास इतना धन उपलब्द नहीं है इसलिए ये व्यवस्था कैसे आगे बढ़ेगी मालूम नहीं फिर मैंने भारत सरकार को याद बिलाया कि भारत सरकार ने एक अंतर राश्विय समझोता किया हुआ है जिसमें कई देश शामिल है और वो समझोते का टाइटिल है 2014 तक सभी स्वस्थ भारत में संद 2014 तक सभी को स्वस्थ हो जाना है ये सरकार का समझोता है तो 2014 तक कैसे होने वाला है? मुझे नहीं लगता कि कोई होने की संभावना है और सरकार स्विकार करती है कि जिस गती से सरकार काम कर रही है अगर सभी हिंदुस्तानियों को स्वास्थ दिया जाए चिकित्सा दी जाए तो कम से कम साड़े 300 साल लगेंगे ये कैलकुलेशन मैंने कैसे निकाला? हर साल जितने डॉक्टर इस देश में पढ़कर निकल रहे हैं एलोपेथी, होमियोपेथी और आयुरवेद के और उसमें देश का जो ग्रोथ रेट है 10% वो जोड़कर हर साल उनकी संख्या बढ़ती जाए तो साड़े 300 साल में सभी को चिकित्सा और स्वास्थ मिल जाएगा अब पता नहीं, साड़े 300 साल में कितने जीवित बचेंगे और कितने यहां से चले जाएगे अब मेरी एक जो दुख की बात है मन की वो ये कि साड़े 300 साल में जनसंख्या अगर जो बढ़ रही है उसको जोड़ दिया इसमें तो किसी को भी स्वास्थ कभी भी उपलब्द नहीं हो सकेगा जब ये जानकारी मुझे आई तो मैं बहुत परिशान हुआ और मैंने सोचा कि ये तो बड़ी गंबीर इस्थिती है फिलहाल पिछले कुछ वर्षों से मैं स्वामी रामदेव जी के साथ जुड़ा हूँ उन से जब मैंने इन सब विशों पे चर्चा की तो वो भी कहते हैं कि बात तो बहुत गंबीर है सबको स्वास्थ मिलना सरकार के बूते का और सरकार के दमपर और चिकित्सा जो चल रही है इस देश में उसके दमपर तो संभव नहीं है कोई और रास्ता ढूनना पड़ेगा अब दूसरा रास्ता ढूनने के लिए मैंने भारत देश के कई बड़े चिकित्सकों से बात करना शुरू किया ऐसे वैद्धियों से बात करना शुरू किया जो आयूरवेद के बड़े पंडित माने जाते हैं इस देश में विशेश रूप से एक वेद्दे हैं हारडीकर पूना में रहते हैं और उनका भारत में बहुत बड़ा उचा इस्थान है आज कल हिंदुस्तान के आयुरुवेद चिकित्सा के जो विशेशग्य है वो उनको आधुनिक चरक कहते है इतनी उची इस्थिती है उनकी हारडीकर जी की उम्र उनकी लगबग 85 वर्ष हो चुकी है मैंने हारडीकर जी से कहा कि भारत की चिकित्सा की जो इस्थिती है वो ये है सरकार कहती है आप क्या मानते हैं तो उन्होंने का कि भारत में किसी को भी सरकार के भरोसे चिकित्सा कभी नहीं मिल सकती। अगर कोई व्यक्ति चाहे तो अपनी चिकित्सा स्वयम करे तभी रास्ता खुलेगा और कोई रास्ता नहीं। हारडीकर जी ने एक दिन मुझे कहा कि तुम जानते हो 200 साल पहले हिंदुस्तान में लोग बीमार नहीं थे इतने। तो मैंने का आप कैसे कहते हैं उन्होंने का स्टेटिस्टिक्स देखलो आンकड़े देखलो तो 200 साल पहले के भारत के लोगों के चिकित्सा और उस्वास्त के आँकड़े मैंने एकट्टे कीए जो अंग्रेजों की सरकार के द्वारा तयार किए गए थे क्योंकि उस समय भा में रखते हुए मैं अगर आपको सरल भाशा में कहूं कि अगर आज सो प्रतिशत लोग बीमार हैं तो दो सो साल पहले मुश्किल से आठ या दस प्रतिशत लोग ही बीमार थे अब वो आठ से दस प्रतिशत लोगों की चिकित्सा के लिए अंगरे जोने ऐलोपेथी व्यवस्था यहां शुरू की थी जो शायद परियाप्त रही होगी क्योंकि बीमारों की संख्या बहुत कम थी आज बीमारों की संख्या हमारी कुल संख्या की सतर से असी प्रतिशत हो गई है और ये चिकित्सा लगबग फेल हो गई है पिछले साट वर्षों में आजादी के बाद आप सब जानते हैं सरकार भी मानती है इस बात को कि जितना विकास हुआ है अलोपैथी चिकित्सा का जितने डॉक्टर बढ़े हैं जितनी दवाएं बढ़ी हैं जितने हॉस्पिटल बढ़े हैं जितनी सुविधाएं बढ़ी हैं उतनी बीमारियां कई गुना गती से बढ़ गई अब ना हॉस्पीटल परियाप्त है ना डॉक्टर परियाप्त है आप अक्सर आए दिन अखवारों में समाचार पढ़ते होंगे टीवी पर देखते होंगे कि लोगों को बिना इलाज के मर जाना पढ़ता है बिना दवा के मर जाना पढ़ता है हॉस्पीटल के बाहर विचारे पड़े रहते हैं और डॉक्टर कहते हैं कि उनके उपर काम का इतना बोजह है कि वो सभी पेशन्ट को अटेंड नहीं कर सकते ये दोनों तरफ की बातें समझने के बाद मुझे वैद्ध हारडी करजी की बात समझ में आई कि सब लोग अपनी चिकित्सा करने लगें तो रास्ता खुलता है सभी के स्वस्थ होने का तो मैंने एक दिन हारडी करजी को पूछा कि क्या ये संभव है कि हर आदमी अपनी चिकित्सा खुद कर ले तो डॉक्टर की क्या जरूरत है तो उन्होंने कहा है कि डॉक्टर क्या करता है डॉक्टर क्या करता है आप से कुछ बाते पूछेगा आपको भूख लगती है कि नहीं प्यास लगती है कि नहीं नीद आती है कि नहीं खाना अच्छा लग रहा है कि नहीं वगरा वगरा और ये सब आप उसको बताएंगे ये सब बताने के बाद वो अपना conclusion आपको बताएगा कि आपको फलाना रोग हुआ है या आपको ऐसी तकलीफ हुई है मतलब क्या है डॉक्टर ने जो कुछ बताया आपके कहने पर वो कोई भगवान तो नहीं है ऐसा डॉक्टर तो कहीं नहीं है कि जो आप कुछ भी न कहो और बता दे के आपको ऐसा है शायद 2900 साल पहले रहे होंगे ऐसे कुछ चिकित सक जो नाड़ी देखते ही बात करते थे कि आपने 10 दिन पहले ये खाया हारणी कर जी ने मुझे बताया कि ऐसे वैद दे रहे हैं इस देश में जो एक मिनिट आपकी नाड़ी पकड़ ले तो बता देंगे कि कल क्या खाया दो दिन पहले क्या खाया चार दिन पहले क्या खाया दस दिन पहले क्या खाया अब ऐसे लोगों की कमी बहुत है इस देश में संख्या भी कम है तो हारडीकर जी ने मुझे का कि आप जो बताते हैं डॉक्टर उस पर से अपना तै करता है लेकिन उसमें भी वो पक्का नहीं होता एलोपेथी चिकित्सा में तो सिध्धान्त ही है ट्राइलेंड एरर ट्राइलेंड एरर माने कोशिश करो और गल्तियां करो माने तीर चलाओ लगे तो ठीक नहीं तो तुक्का ये बात हारडीकर जी के मुझे सुनी तो मुझे लगा कि वो आईरोवेथ चिकित्सक है शायद इसलिए ऐसा बोलते होंगे फिर मैंने ये बात confirm करने के लिए एलोपेथी के कई बड़े डॉक्टरों से बात की बहुत बड़े बड़े डॉक्टरों से बात की दिल्ली में, मुंबई में वो कहते हैं कि देखो बात तो सही है लेकिन हम इसको जाहिर में नहीं कह सकते बने आप जैसे लोगों के सामने नहीं कह सकते कि हम सब trial and error पर काम करते हैं हम सब तीर चलाते हैं, लग जाए तो ठीक है, नहीं तो तुक्का है बने आपका जो इलाज किया जाता है वो एक कुछ assumptions के आधार पर है confirm कुछ भी नहीं है उसमें काम कर गया तो ठीक है नहीं तो आप तो मरी जाएंगे डॉक्टर कहेगा मैंने तो बहुत कोशिश की अब मैं क्या कर सकता हूँ और आप चुपचाप अपने पेशेंट की dead body लेके वहाँ से चले आएंगे मैं आपको एक बहुत गंभीर बात कहना चाहता हूँ हिंदुस्तान के एलोपेथी चिकित्सा के शीरशस्थ डॉक्टर जो इस देश में है उनकी एक संस्था है वो संस्था की एक conference में मैं चला गया था गलती से एक डॉक्टर मुझे पकड़के ले गया था मेरा जाने का तो कोई अधिकार नहीं था लेकिन डॉक्टर ले गया था वो कहता था कि तुम सुनना बस बैठके हम बात क्या करते हैं कुछ बोलना नहीं कुछ कहना नहीं रियक्ट नहीं करना बस सुनना हम देखो क्या बातें करते तो उस conference में तीन दिन में बैठा रहा दिल्ली में जो बातें होती हैं वो आपको सुना दी जाएं तो आप किसी भी अलोपेथी चिकितसक के पास नहीं जाएंगे वो बिल्कुल इस तरह से बातें करते हैं जैसे कोई कसाई बकरे को काटने से पहले बात करता है ऐसी इस्थपी इस देश में आ गया है फिर तीन दिन सुनने के बाद मैं परिशान हो गया तो मैंने वो डौक्टर से का जाना चाहता हूँ उसने का अब तुम समझ गए हम लोग क्या है तो मैंने का यह आपने मुझे समझाया क्यों तुम एक काम कर सकते हो जो हम नहीं कर सकते कि ये बातें दूसरों को समझा दो ऐसी इस्थती है उसमें जो सबसे गंभीर बात हुई थी वो मैं आपको एक वाक्य में कहना चाहता हूँ वो ये कहते थे सभी डॉक्टर एक दूसरे से सहमत होते हुए कि 250 वर्षों में एलोपैथी चिकित्सा ने एक ही काम किया है दर्द से लडने का बस इसके अलावा कुछ नहीं 250 वर्षों में एलोपैथी चिकित्सा ने एक ही रिसर्च किया है एक ही काम किया है एक ही शोद किया है वो दर्द से लडने का इसके आगे कुछ नहीं है और ये बात मैं बहुत घंटों घंटों सोचता रहा तब जाकर मुझे मन में प्रिरणा हुई कि मुझे तो भारत के लोगों को कुछ और बताने की जरूरत है तब मैंने हारडी करजी को पूछा कि अब मेरे समझ में आया आप बताईए क्या करना चाहिए तो उनका देखो आयुरुवेद एक ऐसी चिकित्सा पद्दिती है जिसमें महान महान लोगों ने चरक रिशी, शुशुरुत रिशी, बागवट रिशी, निघंटू रिशी, पाराशर रिशी ये सब महान महान लोगों ने एक बात कौमन कही है और वो ये कही है कि जो व्यक्ति मरीज होता है वो सबसे अच्छा डॉक्टर हो सकता है इसको आप गंभीरता से मनन करते रहिए ये बात चरक ने भी कही है, शुशुरुत ने भी कही है, बागवट ने कही है निगंटू ने कही है, पारशर ने कही है कि जो रोगी होता है वो सबसे अच्छा डॉक्टर हो सकता है क्योंकि उसको अपने दुख और तकलीफ का जितनी गहराई से महसूस हो सकता है वो किसी भी डॉक्टर को नहीं होता जो अपने दुख तकलीफ को गहराई से महसूस कर सकता है वो चिकितसा भी कर सकता है बस उसको कुछ ग्यान की ज़रूरत है और कुछ ग्यान जादा नहीं थोड़ा सा ग्यान अगर उसके जीवन में है तो वो कहते हैं कि वो हर तरह की बीमारी से लड़ सकता है और दूसरों को मदद कर सकता है उनके इस वाक्य से मुझे बहुत प्रेरणा हुई कि जो रोगी है वो सबसे अच्छा चिकित्सक हो सकता है और आयुरवेद के जितने बड़े पंडित हैं वो भी मानते हैं इस बात को वो ये कहते हैं कि आयुरवेद का 85 प्रतिशत हिस्सा ये बात में आप सबको बहुत विनमरता पूरवक लेकिन गंभीरता से कह रहा हूँ इसको आप कभी भूली अगा मत आपके जीवन के स्वास्थ और चिकित्सा का 85 प्रतिशत हिस्सा इतना सरल और आसान है कि आप स्वयम उसे कर सकते मात्र 15 प्रतिशत हिस्सा ऐसा है जिसमें आपको किसी विशेशक की मदद की जरूरत पढ़ सकती है मात्र 15 प्रतिशत अगर परसेंटेज में बात किया जाए तो आप जानते हैं 33 प्रतिशत पर आदमी पास हो जाता है और उसके उपर 2 डिवीजन, 3 डिवीजन और 60 पर तो 1 डिवीजन होती है 75 परसेंट पर तो डिक्स्टिंग्शन आ जाती है मैं 85 परसेंट की बात कर रहा हूँ 85 प्रतिशत, 85 प्रतिशत चिकित्सा और स्वास्त का हिस्सा ऐसा है जो आप स्वयम अपने जीवन में कर सकते हैं बिना किसी विशेशग्य की मदद के बस 15 प्रतिशत हिस्सा है जिसमें किसी विशेशग्य की जरूरत है और आपको मैं एक आगे की बात कहता हूँ कि ये जो पंदर प्रतिशत हिस्सा है आपकी जिंदगी का जिसमें आपको विशेशग्य की जरूरत पढ़ती है ये हिस्से में सबसे कम बीमारियां है सबसे कम बीमारिया माने जहां आपको विशेशग्य की आवशक्ता पढ़े आपके जीवन में वो बीमारियों की संख्या सबसे कम है और जहां विशेशग्य की जरूरत नहीं है आपको अपने जीवन में वो बीमारिया सबसे जादा है इसका माने कि हम 85 प्रतिशत तो डॉक्टर होई सकते हैं कन्क्लूजन इस बात का ये है अब आप अगर 85 प्रतिशत से और बहतर डॉक्टर होना चाहते हैं तो बागवट रिशी कहते हैं कि अपने शरीर को थोड़ा जान लीजिए बस और वो दूसरी महत्तु की बात कहते हैं कि अपने भोजन को पहचान लीजिए शरीर को जान लीजिए, भोजन को पहचान लीजिए, तो वो कहते हैं आप 100% डॉक्टर हो सकते हैं शरीर को जान लीजिए मतलब थोड़ा फिजियोलोजी, थोड़ा एनोटोमी, आज की भाशा में मैं कहूं थोड़ा शरीर विग्यान आपको मालूम हो और ये बहुत आसान है आजकल, कोई मुश्किल काम नहीं है भारत सरकार ने विभिन तरह की छोटी-छोटी पुस्तकें छपा रखी हैं जो बच्चों को पढ़ाई जाती हैं, NCRT के सिलिवस में अब तो ये आ गया है वो किताबें बजार में उपलब्द हैं, आप खरीद लाइए और आपको थोड़ा फिजियोलोजी तो समझ में आई जाएगा थोड़ा बहुत एनोटोमी समझ में आ जाएगा शरीर के क्या-क्या अंग है, अंगों के क्या-क्या उपांग है हिर्दय है तो कहां है, लीवर है तो कहां है, किड्नी है तो कहां है लीवर का किड्नी से क्या संबंद है, किड्नी का हिर्दय से क्या संबंद है आपस के उनके इंटर रिलेशन्शिप है अब तो एक चार्ट आता है, केलेंडर जैसा, मेरी आपको विंती है कि खरीद के एक टांग लीजे अपने घर में, आपको भी मदद करेगा, आपके बच्चों को भी मदद करेगा, तो ये हिस्सा बहुत आसान है, मुश्किल नहीं है, बस इसमें जो मुश्किल हिस्सा है वो ये कि शरीर के अंगों के और उपांगों के जो नाम है, वो जो भाशा में दिये गए हैं, वो आपको थोड़ा कम समझती है, तो आप आयुरवेद वाला ले लीजे, वो आसानी से समझ में आएगा, उनके आपस के संबंद वगरा वगरा, मैं इस विशे पर जादा नहीं ज खरीद लें, नहीं तो एक कलेंडर चार्ट आता है, वो ले लें, दो तीन कलेंडर के चार्ट आते हैं, वो ले लें, अभी सरकार ने एक बारे कलेंडर का चार्ट निकाला है, बहुत ही सरल भाशा में है, बहुत आसान है, उसको घर में टांग कर पलटते रहें, देखते र पहँचान लो अब उसमें आगे उन्होंने एक सूत्र लिखा है संस्कृत में कि शरीर को जानना अगर है तो ठीक है इसको जरा और समझेगा शरीर को जानना है तो ठीक है लेकिन भोजन को पहँचानना सबसे जादा जरूरी मानें उनका कहना ये है कि शरीर को जानना तो ठीक के नहीं जाने तो भी भोजन को तो पहँचान ले और बागवट्ट जी ने पूरी विनम्रता से पूरी गंभीरता से एक बात लिखी है कि जिसने भोजन को पहँचान लिया उसको जिंदगी में कभी भी किसी चिकितसक की जरूरत तो नहीं पड़ेगी अब भोजन को पहँचान लिया माने रसोई घर को पहँचान लिया सीधी सी बात है और बागवट्ट जी कहते हैं कि जीवन की सबसे बड़ी खोज अगर कोई है तो वो रसोई घर है और वो कहते हैं कि सबसे बड़ा विग्यान अगर कोई है तो ये रसोई घर का विग्यान है जिसको भोजन विग्यान कहें या पाक शास्तर कला कहें जो भी बात आप कहना चाहें वो ये कहते हैं कि इस से बड़ी खोज पूरी दुनिया में हुई नहीं और अगले हजारों साल होगी नहीं इतनी गहरी बात वो कहकर चले गए यहां से वो कहते हैं कि पिछले हजारों साल में हुई नहीं भोजन से जादा रिसर्च और अगले हजारों साल में होगी नए और मैं अपने अनुवव से और आप खुद अपने अनुवव से ये बात कह सकते हैं कि दुनिया में भोजन और रसोई पर σबसे जादा रिसर्च अगर कहीं हुई तो भारत में हुई और अगले हजारों साल भी होगी तो भारत में ही होगी क्यों? दूसरे देशों में भोजन ही नहीं है रिसर्च क्या करेंगा? हो भोजन तब तो रिसर्च करें आप में से बहुत सारे लोग यूरोप गए होंगे अमेरिका गए होंगे, आप देखिए भोजन क्या है उनके पास ले दे के एक पाउ रोटी और डबल रोटी अब वो आलू से खालो या प्याज से खालो प्याज से खालो के आलू से खालो उसको बीच में काटके प्याज भर लो या प्याज बगल में रखके खालो उसको पीजा कह दो, बर्गर कह दो, हॉट डॉग कह दो, कोल डॉग कह दो वो प्रप्रेशन तो एक ही है न और वो प्रप्रेशन है मैदे का, मैदे को सड़ा कर बनाया हुआ इसके अलावा उनके पास कुछ है नहीं जिसको food stuff कहा जाए, मने solid भोजन, मुख्य भोजन कहा जाए वो उनके पास एक ही है, पाव रोटी, डबल रोटी उसको वो मचली से भी खा सकते हैं, गाई के मास से भी खा सकते हैं बकरे के मास से भी खा सकते हैं, या वगएरा वगएरा कहीं से कुछ भीख में मिल गया, डाल, चावल वगएरा तो उसके साथ खा सकते हैं, वो सब भीख में मिला हुआ है उनके यहां कुछ होता होता है ने, मैं आपको एक छोटी सी जानकारी देना चाहता हूँ एक बार एक विदेशी व्यक्ती से मेरा जगड़ा हो गया, एक जर्मनी का व्यक्ती था, उससे जगड़ा हो गया जगड़ा कुछ इस बात का था, कि भारत महान है कि जर्मनी महान है ये जर्मनी के लोगों को आप जानते हैं थोड़ा शौविनिजम बहुत है खराब शब्द है शौविनिजम लेकिन मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ वो कहते हैं हम स्रेष्ट हैं दुनिया में हमसे बड़ा कोई नहीं हम सर्व स्रेष्ट हैं वगरा वगरा हिटलर भी यही कहता था तो उसकी महानता की हवा निकालने के लिए मैंने उससे कुछ सवाल कर लिए तो परेशान हो गया लेकिन जर्मनी की असलियत सामने आ गई मैंने उसको पुछा तुमारे देश में क्या होता है गन्ना होता है गन्ना शुगर केन तो उसने का नहीं होता आम होता है आम नहीं होता केला होता है नहीं होता चीकू होता है नहीं होता संत्रा होता है नहीं होता मुसम्मी होती है नहीं होती बहुत परिशान हो गया तो कहने लगा देखिये मिस्टर राजी उदिक्षित कोई भी मीठी चीज मेरे देश में नहीं होती अब बात आगे करें कोई भी मीठी चीज मेरे देश में नहीं होती एक वाक्य में उसने खतम कर दिया फिर मैंने का अच्छा चलो मीठी चीज नहीं कड़वी चीज पूछते है मैथी होती है मैथी मैथी तो मीठी नहीं है तो मेथी होती है उसने का नहीं होती है पालक होता है नहीं होता चुकंदर होता है नहीं होता फिर थोड़ी देर में परेशान हो गया कहने लगा हरे पत्ते की कोई चीज मेरे देश में नहीं होती तो मैंने का फिर होता क्या है तो उसने का दो ही चीज़े हैं एक तो आलू होता है और एक प्याज होती है तो आलू को प्याज में मिलाके खालो या प्याज को आलू मिलाके खालो और कुछ नहीं होता फिर मैंने उसको गिनाना शुरू किया कि देखो भारत में क्या-क्या होता है मीठी चीज़ों में क्या-क्या होता है खटी चीज़ों में क्या-क्या होता है तीखी चीज़ों में क्या-क्या होता है कसेली या कड़वी चीज़ें क्या-क्या है छे रस है ना शड रस की बात कही जाती है छे ओर रस में मैंने गिनाना शुरू किया तो वो कहता है कि यार इसमें तो एक Encyclopedia लिख जाएगा मैंने का यस भारत में इतना ही होता है और मैंने उसको जब ये कहा कि ये हर गाओं में होता है तब तो वो बहुत परिशान होगे मैंने का हर गाओं में होता है साथ लाग बत्तिस अजार गाओं है हर गाओं में ये सब होता है माने किसी गाओं को दूसरे पर निर्बर रहने की जरूरत नहीं है नमक को छोड़ कर तब उसने का कि सच में इंडिया इस ग्रेट ये ग्रेटनेस है अपने देश की हमको अगर ये समझ में आती है तो बागवटी जी की बाते हमको बहुत अच्छे से समझ में आएंगी मैं बागवटी जी के बारे में एक दो जानकरी और देकर विशे पर आना चाहता हूँ ये भूमिका के रूप में कह रहा हूँ बागवटी जी भारत देश के उन महान रिशियों में गिने जाते हैं जिनोंने चरक से भी ज़्यादा काम किया ये बात को बहुत ध्यान से आप सुनिएगा लेकिन मैं विनमरता पूर्वक के रहा हूँ अब तक हमने बार बार चरक का नाम सुना है चरक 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 बागवटी जी चरक के शिश्य थे और चरक ने जितने साल काम किया उससे डेड़ गुना ज़्यादा काम बागवटी जी का है चरक जी के जाने के बाद चरक ने जो सूत्र लिखे हैं जो उनकी खोज है रिसर्च है चरक सहिता जो पूरा का पूरा शास्त्र है उसके एक-एक सूत्र को प्रमानित करने का काम बागवट जी ने किया प्रमानित करने का मतलब observation करना फिर जैसा result है वैसा ही प्राप्त करना जैसे चरक रिशी ने कहा ये खाने से ये होता है मानलो उन्होंने एक statement कर दिया कि ये वस्तू खाने से ये होता है बागवट जी ने उसको प्रमानित करने में 25 साल लगा दिये 20 साल लगा दिये 30 साल लगा दिये और जब तक देख नहीं लिया तब तक उसको लोगों को कहने लायक नहीं माना हमारे आयुरुवेद चिकित्सा शास्त्र के जो विश्वशक्य है वो ये मानते हैं कि चरक जो थे महापंडित थे बहुत उचे स्थान के व्यक्ति थे लेकिन बागवट जी थे वो साधरन आदमियों के चिकित्सक थे इसका मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि चरक ने जो बातें बहुत गहराई से और गूर शब्दों में कहीं है बागवट जी ने उनको बहुत सरल करके साधरन लोगों की समझ में आए वैसा प्रस्तुती करन कर दिया है बागवट जी कि ये दो पुस्तके ऐस्तांग हिरदें और अस्तांग संग्रहम पढ़ने के बाद मुझे लगा कि मैंने चरक को पढ़ लिया, शुशुरुत को पढ़ लिया, निगंतु को पढ़ लिया, सब को पढ़ लिया क्योंकि उन्होंने सबका निचोड डाल दिया उसमें और वो ये कहते हैं कि अब मैंने जो तैयार कर दिया है अश्टांग हिरदयम या अश्टांग संगरम ये आम आदमी के लिए है वो चाहे तो इसका पालन करे और अपने जीवन में मेरी तरह से सुखी और निरोगी रहे बागवट्ट जी एक सो पैंतीस वर्ष तक जिंदा रहे और उनके शिश्य बताते हैं कि उन्होंने इक्षा म्रत्यू को धारण किया माने उनकी इक्षा हो गई थी कि अब बहुत दिन जिंदा रहने से कोई फाइदा नहीं है तो म्रत्यू को वर्ण किया ऐसे पंडित आदमी इतनी कमांड अपने शरीर पर और वो ये कहते हैं जब म्रत्यू को जा रहे थे तो उनके शिष्ष कह रहे थे कि परेशान हम हो जाएंगे आप चले जाएंगे उनका कोई परेशानी नहीं है ये शरीर छोड़ूँगा दूसरा धारण करूँगा जैसे तुम शर्ट बदलते हो मैं बदल लूँगा लेकिन अब मुझे जाना चाहिए इस शरीर का सीमा हो गया है ऐसे व्यक्ति जिनोंने मृत्यू को धारण किया अपनी इक्षा से उन्होंने जो कुछ अपने जीवन में किया है वो दो ही पुस्तकों में सारा समाहित है तीसरी कोई पुस्तक उन्होंने लिखी नहीं और वही दोनों पुस्तकों में कुल मिलाकर साथ हजार सूत्र है साथ हजार दो पुस्तकों में कुल मिलाकर साथ हजार सूत्र है सभी सूत्र संस्कृत में हैं तो आप जानते ही हैं क्योंकि उस जमाने में हिंदी थी नहीं, तमिल थी नहीं, तिलगू थी नहीं जादा से जादा संस्कृत ही थी या प्राकृत थी तो संस्कृत में उन्होंने सब कुछ लिखकर छोड़ दिया वही सूत्र मैं पिछले कई वर्षों से पढ़ता रहा चार-पांच वर्षों से तो बहुत जादा पढ़ रहा हूँ जब से मुझे मन में ये बात आई पढ़ता रहा और हमारा जो अभियान है जो पूरे देश में हम चलाते हैं स्वदेशी के लिए उस से ये बहुत गहराई से जुड़ा है क्योंकि हमारे अभियान में अब तक हम ये बात करते थे थे ना कि घर में पेपसी कोला कोका कोला मतला हो क्योंकि विदेशी पे है फिर मैं ये भी कहता था ये पीने लायक नहीं है टॉइलेट क्लीनर है बहुत साल पहले में बोल के गया था चिन नहीं में अब सरकार ने भी माल लिया है कि टॉइलेट क्लीनर है और वेग्यानिकों ने सिद्ध कर दिया है कि टॉइलेट क्लीनर है तो ये बाते हम स्वदेशी अभियान में जोड़कर चलते थे जब मुझे पता चला कि इसी स्वदेशी अभियान का एक बड़ा हिस्सा है पैपसी कोका कोला भारत से धन लूट कर अमेरिका ले जा रहा है ऐसे एलोपेथी चिकित्सा की दवाएं बनाकर कंपनियां उससे भी ज़्यादा लूट कर ले जा रहे है एक अमेरिकन कंपनी हैं उसका नाम है Procter & Gamble उसकी balance sheet मैंने देखी तो उनका मुनाफ़े का प्रतिशत 20,000 है मने 20,000% profit कमा रहे हैं वो भारत में Pepsi Coca-Cola तो 1000 प्रतिशत पे काम कर रहे है Procter & Gamble 20,000 प्रतिशत पे काम कर रहे है एक American company है Ellie Lily उनका profit percentage 35,000 है 35,000 प्रतिशत मुनाफ़ा कमा रहे हैं वो भारत में तो ध्यान में आया कि विदेशी company पेपसी कोका कोला बेचकर जितना धन कमा रही है उससे कई गुना ज़्यादा ऐलोपेथी की दवाएं बेचकर कमा रही है और उस धन को कमाने में भारत के चिकितसक उनकी थोड़ी मदद कर रहे है क्योंकि वो उनी दवाओं का prescription लिख रहे है जो ये कमपनिया बेच रही मैंने बहुत सारे चिकितसकों से ये पूछने का लगातर प्रयास किया है कि आप इसी कमपनिय की दवाएं क्यों लिखते है मानलो एक चिकितसक है बहुत पैसे वाला है प्रॉक्टर एंड गेंबल की ही दवाएं लिखता है बंबई में मैंने ये ज़्यादा काम किया और एक है वो एली लिली की ही लिखता है एक है सेंडोज की ही लिखता है, एक सीबागाईगी की ही लिखता है, तो पता चला कि उनका कमिशन फिक्स है, ये खराब शब्द बोलने के लिए आप मुझे माफ करेंगे, डॉक्टरों का कमपनियों से कमिशन फिक्स है, मने कमिशन जो कमपनी जादा देगी वो उसका प्रस जरूरत नहीं है, गैर जरूरी है, अकसर आपने देखा है कि एक साथ कोई डॉक्टर का प्रस्क्रिप्शन है, अठारे बीस गोलियां लिखी हुई है, चार सुबह, चार दुपहर, चार शाम, चार रात, गोलियां ऐसे खिलाते हैं, जैसे सबजियां खाये हो, और वो तो क और अब तो उन्होंने पता नहीं क्या-क्या सब बना दिया, मने जो प्रकरती हमें दे रही है, उसके चक्कर में नफसके, ये गोलियों के चकर में फसो, ताकि कमपनी का माल बिके, ताकि उनका भी कमीशन बढ़े, ये पूरे देश में चल रहा है, कहीं ज्यादा, कहीं कम, मैं आपको विनम्रता पूरवक ये कहने आया कि जिस चिकितसक को भगवान मानकर आप उसके पास जाते हैं पैसे भी देते हैं, फीस भी देते हैं लेकिन वो दवा आपको देता है कमीशन के आधार पर कि ज्यादा कमीशन है तो ये दवा लिखनी है, नहीं तो नहीं लिखनी और भारत की सरकार बिल्कुल भी फेल हो चुकी है इस कमीशन खोरी को रोकने में और Medical Council of India के पास ऐसा कोई कारिक्रम नहीं है कि डॉक्टरों की कमीशन खोरी पर वो कंट्रोल कर सके जो शपत लेकर डॉक्टर निकल रहे हैं उसके ठीक उल्टे काम वो अपने जीवन में कर रहे हैं एक शपत उनको दिलाई जाती हैं वो शपत लेकर निकलते हैं उसमें बड़ी-बड़ी बाते हैं लेकिन जीवन ठीक उल्टा है तो ये सब बातों को ध्यान में रखकर मुझे ऐसा लगा कि बागवट जी की बात जो वो कहते हैं कि 85 प्रतिशत जो जीवन की चिकित्सा है वो हर व्यक्ति स्वयम कर सकता है 15 प्रतिशत के हिस्से में विशेशग्य की जरूरत है तो मुझे लगा कि जो 85 प्रतिशत है वो तो जानो और वो जानने के लिए 5-6 साल जो काम किया मैंने उसमें से कुछ सूत्र मैंने निकाले बागवट जी के 7000 सूत्र हैं सभी सूत्रों पे बात करूँ तो कम से कम तो महिना सवा महिना लगता है वो भी रोज 3 घंटे बात करूँ तो तो मैंने कहा और सोचा कि इतना समय किसी के पास भी नहीं है और शायद मेरे पास भी नहीं है तो इन में से कुछ सूत्र हैं जो बहुत जरूरी लगते हैं वो निकालो तो भारत में जैसे मैंने हारडीकर जी का नाम लिया उनकी मैंने मदद ली इसमें और हारडीकर जी के बरावर के कई ऐसे वैदे हैं उनकी मदद मैंने ली और मैंने का कि आप मुझे बताओ ये सूत्र ये सूत्र ये सूत्र ये सूत्र बहुती जरूरी है बिना इसके आदमी का जीवन ही नहीं चलेगा ये पहले मुझे बतादा तो उन्होंने बताना शुरू किया तो वो 7000 से घृटके 3000 तक आए फिर मैंने का ये 3000 में मुझे बताओ तो 3000 से 1000 पर आए फिर 500 पर आए फिर 500 से 50 पर आगाए और वो पचास के बाद भी उन्होंने का अगर तुम यह पचास भी नहीं बता सकते तो यह पंदरह तो जरूर बता दो तो मैं तो आपको पचास तो कम से कम बताने ही वाला हूँ क्योंकि अगले पाच्छे दिन मेरे पास समय है लेकिन उन पचासों में जो पंद्रे हैं वो सबसे महत्वपूर्ण हैं बागवट जी खुद मानते हैं और उनके नीचे के जितने भी विशेशक ये हुए हैं पिछले हजारों सालों में वो भी मानते हैं कि ये सबसे महत्वपूर्ण सूत्र है उसमें से पहला सूत्र मैं बात शुरू करता हूँ आपके पास अगर कागज पहन हो तो जरूर निकाल लीजे नोटबुक है तो बहुत अच्छा होगा डाइरी है तो बहुत ही अच्छा होगा क्योंकि पता नहीं दुबारा कब कौन व्यक्ती इस विशेपर आपसे बात करने आएगा और अगर नहीं है कागज पहन कौपी तो भी चिंता मत करिये क्योंकि मैंने पिछले कुछ वर्षों में काम करते-करते ये सूत्रों को किताब में भी लिख डाला है माने किताब बना दी हैं बागवट सहिता जो है माने बागवट जी की अस्टांग हिरदियम और अस्टांग संग्रम इनके सूत्रों को collect करके select करके तीन भाग में एक पुस्तक बनाई है पार्ट वन, पार्ट टू, पार्ट त्री अश्टांग हिर्दियम भाग एक, भाग दो, भाग तीन मूल लेखक बागवट्ट जी है मैंने सिर्फ सलेक्शन किया है और सलेक्शन के साथ आज के हिसाब से उसको थोड़ा विशलेशित किया है जैसे मैं एक उधारेंड दू तो आपको मेरी बात समझ में है बागवट्ट जी ने एक सूत्र लिखा अब मैं संस्कृत में बात नहीं करूँगा क्योंकि समय बढ़ जाएगा एक सूत्र लिखा कि भोजन को बनाते समय इसको माताएं बहने सब बहुत ध्यान से सुने पुरुष भी सुने तो अच्छा है भोजन को बनाते समय पवन का इसपर्ष और सूरिका प्रकाश अगर नहीं मिला किसको भोजन को जिस भोजन को आप बना रहे हैं या पका रहे हैं उसको पकाते समय पवन का इसपर्ष और सूरिका प्रकाश नहीं मिला वो भोजन कभी नहीं करना क्यों? तो वो आगे लिखते हैं ये भोजन नहीं विश है और फिर आगे लिखते हैं कि दुनिया में दो तरह के विश हैं एक ऐसे विश होते हैं जो ततकाल असर करते हैं और एक ऐसे विश होते हैं जो धीरे धीरे असर करते हैं तत्काल असर वाले विश आप जानते हैं जीप पर एक ड्रॉप डालो मर जाओ ऐसे बहुत विश हैं और धीरे धीरे असर करने वाले विश माने दो साल में पाच साल में दस साल में पंदरे साल में बीस साल में असर करेंगे और आपको मरने की स्थिती में पहुँचा देंगे तो सूत्र उनका इतना है, कि जिस भोजन को बनाते समय, पवन का इसपर्ष और सूरिका प्रकाश ना मिले, वो भोजन को कदापी ना करें, क्योंकि वो विश है. अब ये तो सूत्र है, पहले संस्कृत है, मैंने वो रटा दिया, संस्कृत नहीं कहा, सीधे हिंदी में कहा. अ अब तक मैंने जो बोला वो बागवट जी का हिस्सा था अब जो वो बोल रहा हूँ वो मेरा हिस्सा है बागवट जी कह रहे हैं कि प्रेशर कुकर का भोजन ना करें क्योंकि प्रेशर कुकर एक ऐसी तक्नीक है जिसमें भोजन बनाते समय ना तो सूरी का प्रकाश जा सकता है ना पवन का इस परश उसको मिलेगा प्रेशर कुकर से जो भी है वो हवा बाहर तो आ सकती है बाहर की हवा अंदर जाने की उसमें कोई डिवाइस नहीं है कोई रास्ता नहीं सूरी का प्रकाश उसमें अंदर जाए एसी कोई टेकनॉलजी उसमें डवलप नहीं होई है तो बागवट्टी जी ने साड़े तीन हजार साल पहले का शायद उनको ये अंतर चेतना में आ गया होगा कि ये कभी न कभी आदमी प्रेशर कुकर बनाई लेगा ये बहने मजाक में कहा लेकिन आज के हिसाब से आपको समझ में आए इसकिल तो वो ये कहते हैं कि प्रेशर कुकर का भोजन ना करें मने हमारे घर में एक प्रेशर कुकर है जिस पर बागवट्टी जी का सिध्धान्त लागू नहीं होता मने सिध्धान्त ऐसे लागू नहीं होता है Central Drug Research Institute वहाँ के दो साइन्टिस्टों ने का कि यार काम तो हमने करके देखा है बात सही है बागोट जी मैं कहता हूँ ये टीवी पे बोलो तो ने ने का ये प्रेशर कुकर कंपनिया गरदन काट देंगे हमारी टीवी पे नहीं बोल सकते हैं तुम चाहो तो बोलो मैंने का आपकी रिसर्च क्या कहती है वो ये कहते हैं कि ये जो प्रेशर कुकर है ज्यादा से ज्यादा या 99% अल्यूमीनियम के बने हुए है अल्यूमीनियम आप जानते हैं और वो ये कहते हैं कि भोजन रखने और बनाने का सबसे खराब मेटल अगर कोई है तो अल्यूमीनियम ही है सबसे खराब मेटल जिसमें भोजन को आप रखें और भोजन को पकाएं वो अल्यूमीनियम ही है और दोनों वेग्याने वो कहते हैं नाम नहीं लेना हमारा इसलिए मैं नहीं ले रहा हूँ वो ये कहते हैं कि हमारा 18 साल का research ये कहता है कि अगर इस aluminum के pressure cooker का खाना बार बार आप खाते जाओ तो guarantee है कि आपको diabetes तो हो ही जाएगा arthritis तो हो ही जाएगा bronchitis भी होने की पूरी संभावना है और सबसे ज़्यादा TB होने की संभावना है अस्थमा, TB ये सब होने की संभाव मैं पूछा आपने अब तक कितनी बीमारियों को detect किया तो उन्हें का 48 बीमारियों को हम detect कर चुके हैं जो pressure cooker के खाने से ही होती है और ये दोनों researcher सबसे ज़्यादा इन्होंने research किया जेलों में जेल हैं ना हमारी वहाँ सबी कैदियों को aluminium के बरतन में ही खाना मिलता है आप जानते है तो ये दोनों विग्यानिक लखनव के हैं लखनव की जेल में लखनव के आसपास की जेलों में इन्होंने बहुत काम किया वो जेलों में जाते हैं और जो कैदी बहुत जल्दी उनको आते हैं बाद में मैंने एक छोटा सा काम इसमें हेड किया वो वैग्यानिकों से रिपोर्ट लेने के बाद मैंने ये तैय किया कि पता करो कि ये अल्यूमिनियम कब से आया क्योंकि ये ज़्यादा पुरानी चीज नहीं है तो पता चला सो सवा सो साल पहले आया सो सवा सो साल पहले अंग्रेजों की सरकार थी अंग्रेजों की सरकार के वैग्यानिकों ने अल्यूमिनियम को हिंदुस्तान में इंट्रोड्यूस कराया और आपको सुनकर हैरानी होगी कि अंग्रेजों की सरकार का जो पहला नोटिफिकेशन आया अल्यूमीनियम के बरतन बनाने का वो जेल के कैदियों के लिए ही आया और उनका ये तैव हुआ था कि जेल के कैदियों को अल्यूमीनियम के बरतनों में ही भोजन दिया जाए क्योंकि ये सब भारत के क्रांदिकारी है और अंग्रेजों को इन्हें मारना है उस जमाने में आप जानते हैं जेल में कोई भी होता था तो वो क्रांदिकारी होता था बगत सिंग हो या उदम सिंग चंदर शेकर हो या आश्फा कुला राजिदनात लाहडी हो या ठाकुर रोशन सिंग ये सब तो क्रांतिकारी थे जो जेलों में जाया करते थे अंग्रेजों के जमाने इनको जान बूच कर अलुमिनियम के बरतन में ही खाना देना है ताकि ये जल्दी मरें या मरने की इस्थती में आ जाए तो समझ बूचकर अंग्रेजों की सरकार ने अलुमिनियम के बरतन इस देश में इंट्रोड्यूस किये अब परिणाम क्या हुआ अंग्रेज तो चले गए लेकिन जेलों में आज भी ये नियम चल रहा है कि भोजन अलुमिनियम के बरतनों में ही दिया जाएगा अंग्रेज चले गए फिर भी ये काम चल रहा है और अब मुश्किल ये हो गई है कि वो जेलों से हमारे घर में आ गया और हमारे घरों से ज़ादा गरीबों के घर में आ गया ज्यादा गरीब लोगों के भोजन तो सारे अलुमिनियम के बरतनों में ही बन रहे है और वो बिचारे बिना जाने बूझे ट्यूबर कुलोसिस और अस्थमा जैसी बीमारियों के शिकार हो रहा है तो बागवट जी का सूत्र तो बहुत सरल है सिंपल है कि जो भोजन को बनाते समय सूरिका प्रकाश या पवन का इसपर्श ना मिले वो भोजन कभी नहीं करना मैंने उधारन के लिए आपको समझा दिया कि प्रेशर कुकर का भोजन नहीं करना क्योंकि ये जहर है एक और चीज़ है अपने घर में रेफ्रिजरेटर रेफ्रिजरेटर भी एक ऐसी वस्तु है एक ऐसी डिवाइस है एक ऐसी टेकनालोजी है जिसमें सूरिका प्रकाश नहीं जा सकता पवन का इसपर्श भी नहीं हो सकता और एक तीसरी चीज़ है अपने घर में Microwave Oven इसमें भी सूरिका प्रकाश नहीं जा सकता पवन का इस्पर्ष नहीं हो सकता मतलब सीधासा ये है कि आधुनिक तक्निकी से बनी हुई चीजें जो हमारे घरों में आई हैं पिछले पंदर बीस वर्षों में बागवट्टी जी के अनुसार इन में रखा हुआ पकाया हुआ भोजन विश है तो ना करें नहीं तो क्या होगा आप कहेंगे जी हम तो करेंगे हम तो छोड़ नहीं सकते प्रशर को कर को हम तो छोड़ नहीं सकते रेफ्रिजरेटर को हम तो छोड़ नहीं सकते माइक्रोवेव वोवन को क्योंकि इसमें भोजन से समय बचता है मेरा बहुत सारी माताओं और बहनों से तर्क हुआ है वो यह कहते है कुकर में खाना बना इसमें समय बचता है तो मैं उनसे पूछता हूँ ठीक है समय बचता है तो बचे हुए समय का क्या करती है तो जादातर माताओं बेहनों का उत्तर है सास भी कभी बहु देखते हैं इधर प्रेशर को कर मैं खाना बना के समय बचा फिर हमने टीवी के सामने वो समय इन्वेस्ट कर दिया तो नेट रिजल्ट क्या और फिर मैं जब उनको समझाता हूँ कि यह जो आपने आदा घंटा या एक घंटा समय बचाया भोजन पकाने में यह आपका घंटों घंटों हॉस्पिटल में खराब कराएगा तब दो घंटे रोज के हिसाब से मानलो बचा लिया और साल बर में आपने साथाट सो घंटे बचा लिये कल्पना करो फिर एक दिन हॉस्पिटल में भरती हो गए और दो-चार महीने वहाँ निकल गया, नेट रिजल्ट क्या? वही शून्नि का शून्नि तो ये एक सूत्र है, जिस पर मैं आपसे बात कर रहा हूँ, कि भोजन को बनाते समय, पकाते समय, कोई ऐसी वस्तु जहां सूरी का प्रकाश ना जाता हो, पवन का इस पर्ष ना होता हो, वो ना करें अब इसमें विशलेशन की जरूरत है, बागवटी जी तो लिखके चले गए, अब ये क्यों का जवाब हमें ढूंडना है, और इसमें जरूरत हो तो आधुनिक विग्यान की मदद भी लेनी है, मौडरन साइंस ने कुछ लॉजिक डवलप किये हैं, कुछ अब्जर्वेश जो खाने को जल्दी पकाती है, ये है सीधा सा मतलब, अब खाने को जल्दी पकाने के लिए ये प्रेशर कुकर क्या करता है, जो भोजन आपने उसमें अंदर रखा है पकने के लिए उस पर और जो पानी डाला है आपने भोजन पकाने के लिए उस पर अतरिक्त दबाव डा यह है प्रेशर प्रेशर मने दबाओ तो अत्रिक्त दबाओ डालने की टेकनोलोजी है प्रेशर कुकर और यह अत्रिक्त दबाओ कहां से आता है प्रेशर कुकर में आपने दाल राली उपर से पानी डाला थोड़ा हल्दी मसाले डाल कर बंद करके रख दिया अब उसमें एक स CT लगा दी, वो CT लगाई यही सबसे खतरनाक चीज है, पूरे प्रशर कुकर के, CT ना लगाएं तो आपका प्रशर कुकर आपके लिए अच्छा है, CT लगाते ही क्या करता है, पानी गरम होगा, आप जानते हैं पानी गरम होने से वाश्पी करन शुरू होता है, वेपराइजे क्या है, दाल एक कलपना करिए, अरहर की दाल, थोड़ी देर के लिए कलपना, अरहर की दाल के छोटे-छोटे टुकडे, एक दाल को तोड़ कर दो तुकडे, जिसको दुईदल कहते हैं, जेहन समाज के लोग तुरन समझ में आ जाएंगे, दुईदल, चने की दाल, अरहर क दाल ये सब दूइदल है इसको तोड़कर आपने दाल बनाई है अब ये दाल पानी में पड़ी है नीचे से गर्म और उपर से भाप का दबाओ तो ये दाल जो है ना फट जाती है फटना समझते हैं वो दरकना शुरू हो जाता है उसके अंदर के जो मॉलिक्यूल है दाल को दाल के अंदर जो अनू है वो अनू एक दूसरे को जो जकड कर बैठे हुए है ये पानी का प्रेशर उन अनूओं को तोड़ता है और दाल दरकना शुरू होती है वो दाल दरक जाती है और पानी इतना गरम होता है तो उबल जाती है पकती नहीं है उबलती है पकना और soft हो गई है नरम हो गई है क्योंकि नीचे से गर्मी पड़ी उपर से pressure पड़ा वाश पका वो पकी नहीं है उबल गई है और उसका softness बढ़ गई है तो आपने खा लिया तो आपने कहा पकी हुई दाल खाली माफ करिए दाल पकी हुई नहीं है फिर आप बोलेंगे जी पकी हु सा ये कहती है कि जिस वस्तू को खेत में पकने में जितना ज्यादा समय लगता है जिस वस्तू को पकने में खेत में जितना ज्यादा समय लगता है भोजन रूप में पकने में भी उसको ज्यादा समय लगता है अब अरहर की दाल की बात करें आप मैंसे थोड़ा भी गाउं स जुड़ा हुआ कोई व्यक्ति होगा तो आप जानते हैं अरहर की दाल को खेत में पकने में कम से कम साथ से आठ महीने लगता है क्यों अरहर की दाल में जो कुछ भी है जिसको आप nutrient के रूप में जानते हैं माइक्रो न्यूट्रियंट के रूप में जानते हैं सुक्ष्म पोशक तत्यों के रूप में जानते हैं वो मिट्टी से दाल तक आने में सबसे ज़्यादा समय लगता है ये जो मिट्टी है ना खेत की ये माइक्रो न्यूट्रियंट का खजाना है खेत की मिट्टी में कैलशि आमें बहुत समय लगता है तो इसलिए डाल को पकने में समय लगता है तो आयरुवेद ये कहता है कि जिस डाल को खेत में पकने में जादा समय लगा, उसको घर में भी पकने में जादा समय लगना चाहिए क्यों? ये जो Micro nutrients धीरे-धीरे भिखर जाने पर तो वो भिखरने और चूटने में उसको देरी लगने वाली है क्योंकि आने में देरी लगी है ये प्रकरती का सिध्धान्त है आयुर्वेद का नहीं कहना है ये प्रकरती का सिध्धान्त है बच्चे को पेट के अंदर गरभाशे में विक्सित होने में समय लगता है दुनिया में हर चीज को विक्सित होने में समय लगता है जल्दी कुछ नहीं होता इसलिए दाल भी जल्दी नहीं पकती बच्चा भी जल्दी नहीं होता सभी चीजों में ये है प्रकरती का नियम है और प्रकरती का दूसरा नियम है कि जिन चीजों को पकने में बड़ा होने में ज़्यादा समय लगा है उनको dissolve होने में भी ज़्यादा समय लगेगा और डाल जब dissolve होगी तब उसके प्रोटीन्स आपको मिलेंगे भोजन में इसलिए आप डाल खा रहें ताकि आपको प्रोटीन की कमी पूरी हो कुछ विटेमिन्स आपको चाहिए, कुछ प्रोटीन्स आपको चाहिए, कुछ और दूसरे अंश आपको चाहिए तो आयरुवेद का नियम बिलकुल सीधा है कि दाल जादा देर में पकी है तो घर में भी जादा देर में पके अब मेरे समझ में आया कि हमारे पुराने लोग जो बुजर्ग थे वो कितने बड़े वैग्यानिक थे मैं एक बार जगनात पुरी गया था आप भी गए होंगे तो वहाँ भगवान का प्रशाद बनाते हैं तो प्रेशर कुकर में नहीं बनाते हैं आप जानते हैं हालांकि वो चाहें तो प्रेशर कुकर रख सकते हैं क्योंकि जगनात पुरी के मंदिर के पास करोणों रुपई की संपत्ती है तो मैंने मंदिर के महिंत को पूछा कि ये भगवान का प्रसाद माने वहाँ दाल और चावल मिलता है प्रसाद के रूप में वो मिट्टी की हांडी में क्यों बनाते हैं आप में से जो भी गए हैं जगनात पुरी आप जानते हैं वो मिट्टी की हांडी में दाल मिलती है और मिट्टी की हांडी में चावल मिलता है या खिचडी मिलती है जो भी मिलता प्रसाद के रूप में तो मैंने महंत को पूछा कि आप ये मिट्टी की हांडी में क्यों बनाते हैं तो उसने एक ही वाक्य कहा मिट्टी पवित्र होती है तो ठीक है पवित्र होती है ये हम सब जानते हैं लेकिन वो जो नहीं कह पाया महंद वो आपको मैं कहना चाहता हूँ कि मिट्टी ना सिर्फ पवित्र होती है बलकि मिट्टी सबसे ज़्यादा वेग्यानिक होती है क्योंकि हमारा शरीर मिट्टी से बना है मिट्टी में जो कुछ है वो शरीर में है और शरीर में जो है वो मिट्टी में है हम जब मरते हैं न और शरीर को जला देते हैं तो बीस ग्राम मिट्टी में बदल जाता है पूरा शरीर सतर किलो का शरीर, असी किलो का शरीर मात्र 20 ग्राम मिट्टी में बदल जाता है जिसको राक कहते है और इस राक का मैंने विशलेशन करवाया एक लेबरेटरी में तो उसमें केल्शियम निकलता है फॉस्फोरस निकलता है आईरन निकलता है, जिंक निकलता है सलफर निकलता है 18 माइक्रो निकलते हैं मरे हुए आदमी की राक में ये सब वोई micronutrients हैं जो मिट्टी में है इनी 18 micronutrients से मिट्टी वनी है यह 18 micronutrients शरीर में है जो मिट्टी में बदल जाता है तो महंत का कहना के मिट्टी पवित्र है वो बहुत विग्यानिक statement है बस इतना है कि वो उसके explain नहीं कर सकता explain क्यों नहीं कर सकता पवित्रता रिजल्ट उसे मालूम है विशलेशन नहीं मालूम वो हमारे जैसे मूर्खों को मालूम है मैं अपने को उस महिंत की तुलना में मूर्ख मानता हूँ क्यों कि मुझे ये विशलेशन करने में तीन महिने लग गए वो बात तीन मिनट में समझा दिया कि मिट्टी पवित्र है तो ये मिट्टी की जो पवित्रता है उसकी जो माइक्रो न्यूट्रेंट्स की कैपिसिटी या कैपिबिलिटी है उसमें से आई है तो मिट्टी में डाल आई है डाल आपने पकाई है तो महिंत कहता है कि मिट्टी पवित्र है इसलिए हम मिट्टी के बरतन में ही दाल पकाते हैं भगवान को पवित्र चीज ही देते हैं अब अब पवित्र चीज भगवान को नहीं दे सकते अच्छा मैं वो दाल ले आया और भुवनेश्वर लेके गया पूरी से भुवनेश्वर भुवनेश्वर में CSIR का एक लेबोरेटरी है Council of Science and Industrial Research का लेबोरेटरी है जिसको Regional Research Laboratory कहते है तो वहां ले गया कुछ वेग्यानिकों से का ये दाल है उन्होंने का हाँ हाँ ये पूरी की दाल है मैंने का इसका विशलेशन करना है इस दाल में क्या है तो उन्हें का यार ये तो बड़ा मुश्किल काम है 6-8 महीने लगेगा मैंने का ठीक है फिर भी तो उन्हें का हमरे पास पूरे instrument नहीं है हमरे पास जो जो चाहिए वो नहीं है आप दिल्ली ले जाओ तो बहतर है तो मैंने का दिल्ली ले गया तो खराब तो नहीं होगी उन्हें का नहीं होगी क्योंकि ये मिट्टी में बनी है तो पहली बार मुझे समझ में आया मिट्टी में बनी है तो खराब नहीं होगी तो मैं ले गया दिल्ली तक सच मैं ले गया और भुवनेश्वर से दिल्ली पहुँचने में आप जानते हैं करीब करीब 36 गंटे से ज़्यादा लगता है दिल्ली में दिया कुछ वैग्यानिकों ने उस पर काम किया और उनका जो रिजल्ट है जो रिसर्च है जो रिपोर्ट है वो ये है कि इस दाल में एक भी माइक्रो डीट्रियंट कम नहीं हुआ पकाने के बाद भी माइक्रो डीट्रियंट बहुत ही कम है मैं पूछा percentage wise बता दो तो उन्होंने का अगर अरहर की दाल को मिट्टी की हाड़ी में पकाओ और 100% माइक्रो न्यूट्रियंट्स है तो कुकर में पकाने में 13% ही बचते हैं 87% नश्ट हो गए मैं पूछा कैसे नश्ट हुए तो उन्होंने का यह जो प्रेशर पड़ा है उपर से और इसने दाल को पकने नहीं दिया तोड़ दिया मॉलिक्यूल्स टूट गए हैं तो दाल तो बिखर गई है पकी नहीं है बिखर गई है सौफ्ट हो गई है तो खाने में हमको ऐसा लग रहा है कि यह पका हुआ खा रहे है लेकिन वास्तम में वो नहीं है पके हुए से मतलब यह होता है कि जो माइक्रो नूट्रियंट्स आपको कच्चे रूप में शरीर को उप्योग नहीं आते उनको आप उप्योगी बना ले इसको पका हुआ कहते हैं उन्होंने कहा कि यह मिट्टी की हांडी की दाल बहुत बहुत क्वालिटी में उँची है बशर्ते की आपके प्रशर को करकी और दूसरी बात तो आप सबी जानते हैं वो मुझे सिर्फ रिपीट करनी है कि मिट्टी की हांडी की बनाई हुई दाल को खा लीजिए तो जो उसका स्वाद है वो जिंदगी पर नहीं भूलेंगा इसका मतलब क्या है भारत में चिकित्सा का और शास्त्र पाक कला का ऐसा विज्ञान विक्सित हुआ है जहां quality भी maintain रहेगी और स्वाद भी maintain रहेगा तो मिट्टी की हांडी में बनाई हुई दाल को खाए तो स्वाद बहुत अच्छा है और शरीर की पोशक्ता उसकी इतनी जबरजस्त है कि दाल का सही खाने का मतलब उसमें है तब मैंने गाओं गाओं घूमता रहता हूँ तो पूछना शुरू किया तो बोलते हैं लोग कि जादा नहीं 30-40 साल पहले सब घर में मिट्टी की हांडी की दाल थी मेरी दादी को पूछा तो दादी कहती है कि हम तो जिंदकी भर मिट्टी की दाली खाते रहे तम मेरे समझ में आया कि मेरी दादी को डाइबिटीस क्यों नहीं हुआ तम मुझे समझ में आया उसको गुटने का दर्द क्यों नहीं हुआ तम मुझे समझ में आया उसके 32 दाथ मरने के दिन तक सुरक्षित थे क्योंकि हमने उसका अंतिम संसकार किया अगले दिन जब राखी लेने गड़े तो सारे दांत उसके 32 के 32 निकले तम मेरे समझ में आया कि 94 साल की उमर तक मरते समय चश्मा क्यों नहीं लगा उसकी आँखों पे और जीवन के आखरी दिन तक अपने कपड़े खुद अपने हाथ से धोते हुए मरी थी ये कारण है कि शरीर को आवश्यक माइक्रो न्यूट्रियंट्स की पूर्ती अगर नियमित रूप से होती रहे तो आपका शरीर ज्यादा दिनों तक बिना किसी दूसरे की मदद के काम करता है तो माइक्रो न्यूट्रियंट्स पूरा सप्लाई मिला दाल में जो खाई थी उसने मिट्टी की हाड़ी में पका पका के और ना सिर्फ दाल पकाती थी वो मिट्टी की हाड़ी में बलकि दूद भी मिट्टी की हाड़ी में पकाती थी गी भी मिट्टी के हाड़ी से ही निकालती थी दही का मठा भी मिट्टी के हाड़ी में ही बनता था अब मेरे समझ में आया कि हजारों साल से मिट्टी के बरतन क्यों इस देश में आये हम भी अलुमिनियम बना सकते थे देखिए बात मैं आपसे कहने जा रहा हूँ वो ये कि हिंदुस्तान भी 2000 साल पहले 5000 साल पहले अल्यूमिनियम बना सकता था क्योंकि अल्यूमिनियम का रौ मिटीरियल इस देश में भरपूर मात्रा में है बॉक्साइट हिंदुस्तान में बॉक्साइट के खजाने भरे पड़े हैं करनाटक बहुत बड़ा भंडार तमिलनाडू आंद्रप्रदेश बॉक्साइट के बड़े भंडार है हम भी बना सकते थे अगर बॉक्साइट है तो अल्यूमिनियम बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है लेकिन हमने नहीं बनाया क्योंकि उसकी जरूरत नहीं थी हमको जरूरत थी मिट्टी की हांडी की इसलिए हमने मिट्टी की हांडी बनाई और उसी पर सारे रिसर्च और एक्सपरिमेंट किये इसलिए कुमारों की एक पूरी की पूरी जमात इस देश में खड़ी की गई कि तुमको भईया मिट्टी के ही बरतन बनाने है माने तुम से बड़ा वेग्यानिक कौन अब ये कुमार जो इतने बड़े वेग्यानिक हैं इस देश के जो मिट्टी के बरतन बनाकर हजारों साल से दे रहे हमारे स्वास्त की रक्षा करने के लिए हमने उनको नीची जाती बना दिया हम कैसे मूर्ख लोग वो नीचे कहां है जरा बताईए अगर प्रेशर कुकर की कमपनी जो बना रही है प्रेशर कुकर वो उचा आदमी है तो ये कुमार नीचा कैसे हो गया ये उचा नीचा हमने डाल दिया इस देश में इसी ने देश का सत्यानाश कर दिया ये उचा नीचा कुछ तो अंग्रेजों ने डाला कुछ अंग्रेजों के पहले जो मुसल्मान थे उन्हों ने डाला और कुछ अंग्रेजों के जाने के बाद हम काले अंग्रेजों ने इसको ऐसा पक्का बना दिया कि कुमार इस देश में बैकवर्ड क्लास है जो सबसे बड़ा वैग्यानिक काम कर रहा है मिट्टी के बरतन बना बना कर आपके माइक्रो न्यूट्रियंट्स को आपके सुक्ष्म पोशक तत्तों को कम नहीं होने देने के लिए मिट्टी का सेलेक्शन करता है वो आपको मालूम है हर एक मिट्टी से बरतन नहीं बनते एक खास तरह की मिट्टी है वही बरतन बनाने मे इसलिए हांडी इससे बनाओ और इसमें कैल्शियम मैगनेशियम कम है इसलिए इसका कुलड बनाओ ये तो बहुत-बहुत बारीक और विज्ञान का काम है ये सब कुमार कर रहे हैं हजारों साल से कर रहे हैं बिना किसी युनिवर्सिटी में पढ़े हुए कर रहे हैं तो हमें तो वंदन करना चाहिए उनके सामने नत्मस तक होना चाहिए कितने महान लोग हैं दुरुभाग इसे सरकार की कैटेगरी में वो बैकवर्ड क्लास में आते हैं तो ये जो मिट्टी के बरतन की बात हुई वो मिट्टी के बरतन की बात इसलिए कि माइक्रो न्यूट्रियंट्स का सब कुछ सामन रहता इसलिए हमारे हां मैल्यूमिनियम के बरतन या दूसरे मैटल के बरतन का चलन कम है भगवान के लिए तो बनाते नहीं धातूओं के बरत सिध्धान्थी वही है दाल का तो जो देर में खेत में पकी है वो देर में घर में भी पकेगी तो आप बोलेंगे फिर टाइम मैंनेजमेंट कैसे होगा मैं आपको सरल बता देता हूं दाल को हांडी में रखके चड़ा दीजे बाकी सब काम करते रहिए गंटे डेड़ गंटे में पक जाएगी उतार लीजिए फिर खा लीजिए घंटे डेड़ घंटे में आपके जाड़ू पोचा दूसरे बरतन साफ करना कपड़े साफ करना या जो भी काम करना है पढ़ना लिखना बच्चों को पढ़ाना वो करते रहिए वो दाल पकती रहेगी ये है बागवट जी का सूत्र कि ऐसा भोजन नहीं करना जो बनाते समय पकाते समय सूरी के प्रकाश से बंचित हो और पवन के इस परश से बंचित हो ये तबी संबव है जब आप खुले बरतन में खाना बनाएं तो पवन भी अंदर आए और सूरी का प्रकाश की किरने भी अंदर आएं खुला बरतन सबसे अच्छा मिट्टी का हांडी आप कहें जी मिट्टी के हांडी के बाद अगर कोई चीज है तो हमारे यहां एक मैटल बनता है जिसको आप लोग कहते हैं ऐलॉय है कांसा कांसा आपने सुना देख शायद देखा भी हो कईसी के घर में तो दूसरा सबसे अच जाता है कांसा तीसरा सबसे अच्छा माना जाता पीतल अब यह कांसे और पीतल में भी हमने काम कर लिया कि अरहर की डाल को कांसे के बरतन में पकाएं तो उसके सिर्फ तीन प्रतिशत माइक्रो न्यूट्रियंट कम होते हैं 97% मैंटेन रहते हैं पीतल के भगोने में पकाए तो साथ प्रतिशत कम होते हैं, 93% बचे रहते हैं, लेकिन प्रेशर कुकर में बनाएं, तो सिर्फ साथ प्रतिशत बचते हैं, वाकी खतम होते हैं, अब आप तै कर लीजिए, आपको लाइफ में क्वालिटी चाहिए, तो आपको मिट्टी की हांडी की तरफ ही जाना आप करेंगे, माने जो खा रहे हैं, वो पूरे शरीर में पोशकता दे, ये लाइफ की क्वालिटी की बात आप करेंगे, तो मिट्टी की हांडी की तरफ ही जाना पड़ेगा, माने भारत की तरफ वापस लोटना पड़ेगा, इंडिया से, अभी हम हैं इंडिया में, जो ब किया है तो इसका परिणाम पता है क्या कि कुमारों की इज़त बढ़ गई है गाओं में गाओं वाले समझते हैं कि ये तो कोई बड़ा काम कर रहे हैं हमारे लिए और मैं मानता हूं कि मेरे व्याख्यान की अगर कोई सार्थकता है तो वो ये कि कुमारों की इज़त इतनी रुपए में ही दे रहे हैं प्रेशर कुकर तो ड्हाई तीन सो रुपए का है और सबसे मज़े की बात कि ये हांडी जब खतम होगी मने इसकी लाइफ पूरी हो जाएगी तो ये हांडी फिर मिट्टी में मिल जाएगी और फिर वोई मिट्टी से हांडी बन जाएगी दुनिया में ऐसी कोई वस्तू नहीं है प्रेशर कुकर के बारे में तो नहीं कह सकते हैं बायो डिग्रेडेबल है तो आप कोशिश करें अपने घर में थोड़ा परिवर्तन करें अब मैं आखरी बात जो आज की कह रहा हूँ वो ये मैंने पिछले दो वर्षों में मैं होमियोपेथी की भी चिकित्सा करता हूँ तो बहुत सारे पेशेंट मुझे फोन करते हैं राजी बाई ये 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 तो मैंने कुछ पेशेंट को खास कर कहा कि देखो भाईया आपको मैं कोई दवा नहीं दूँगा तो कहने लगे फिर बीमारी कैसे ठीक होगी मैंने का एक ही काम करो मिट्टी की दाल खाना शुरू करो मिट्टी की हांडी में रख्के होई दाल खाना शुरू करो चावल खाना है तो मिट्टी की हांडी का कहने लगे राजी बाई कौन करेगा ये सब मैंने का आपकी बीवी करेगी या आप करोगे अगर जिंदगी चाहिए तो जख मार के आप करोगे नहीं तो अमरीका जाओ, कनाडा जाओ, जर्मनी जाओ लाखों रुपए खर्च करो, फिर भी जख मार के वापस आओ डॉक्टर कहेगा इलाज नहीं तो आप देख लो, तो जो गंबीर मरीज है वो आप जानते हैं, वो कुछ भी करेंगे जो आप कहें तो मेरे पास कुछ डाइविटीज के क्रोनिक पेशेंट हैं, बहुत क्रोनिक जिनका यूनिट शुगर यूनिट चार सो असी के ऊपर हैं, ऐसे सौ से जादा पेशेंट, कुछ गुजरात में है कुछ राजिस्थान में हैं और कुछ बंबई में मैंने उनको कहा, ध्यान से मिट्टी का बरतन ले आओ, और शुरू करो अब बरतन लाने में तकलीफ होई तो कुमार को ढूणना पड़ा तो, लेकिन मिल गया, वो आठ से नौ महिना हो गया, नियमित रूप से मिट्टी की दाल और मिट्टी का चावल मने हांडी की दाल सबका शुगर टेस्ट किया है, तो चार सो असी यूनिट वाला, अभी एक सो असी यूनिट पे है, बिना किसी मेडिसिन के, बिना किसी इंजेक्शन के, बिना किसी टॉनिक के, और हुम्यवेदी की कोई दवा नहीं दी मैंने उनको, कुछ लोगों को ज़्यादा परेशानते दवा भी दो, दवा भी दो, उनको प्लैसिवो दे दिया, प्लैसिवो समझते हैं, खाली गोली, दवा नहीं डाली, तो पेशेंट को लग रहा है कि मैं दवा खा रहा हूं, दवा खाके अच्छा हो रहा हूं, मुझे एक सूत्र लिख गए, कि आप ऐसा भोजन मत करो, जिसमें सूरी का प्रकाश ना जाए, पवन का इसपर्श ना हो, तो वो आपके लिए अमृत तत्तो है, भोजन नहीं है, वो अमृत जैसा है, ये एक सूत्र पूरा होता है, साड़े आठ का समय हो गया है, आगे कल दूसरा ऐसे करकर के, जो सबसे जरूरी पंद्रे है, वो पहले वताओंगा, और उसके आगे बढ़ता दो, आभार धन्यवार.